हेलो गाइस, कैसे हैं आप? मेरा नाम है गौरव मिश्रा और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Our Environment के एक छोटे से टॉपिक के बारे में। चैप्टर का नाम है Our Environment और जो टॉपिक मैं डिस्कस करने वाला हूं बच्चों आपके साथ में वो है Food Chain. क्या है? Food Chain, राइट। तो आज का जो टॉपिक हो रहा है वो Food Chain है। Food Chain सुन रहे हो, Food Chain सुन रहे हो, ये आप शायद लोअर क्लासेस से सुनते आ रहे हो। तो ये Food Chain क्या है ये समझना है। तो देखो पिछला जो वीडियो अपने ने बनाया था उसको अगर आपने देख रखा है तो आप समझ पाओगे, और नहीं देखा है तो भैया ऊपर आई में देखो मैंने दे दिया है लिंक, डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप जाकर के वीडियो चेक कर लेना, ठीक है। देखो आप समझो, पहले पहुंचो बायोटिक कंपोनेंट पे, ठीक है। अपने ने पिछले वीडियो में बात करी थी इकोसिस्टम में बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के बारे में। तो जो एबायोटिक कंपोनेंट था उसमें wind, air, wind, water, temperature, light सब कुछ आ गया था। बायोटिक के अंदर तीन चीजें आई थी, जिसमें से सबसे पहले वाली मैं यहां पर याद करवाता हूं आपको। एक था प्रोड्यूसर, दूसरा था कंज्यूमर, और तीसरा कौन सा था बच्चों? तीसरा था डीकंपोजर, राइट। ये तीन कंपोनेंट जो हैं, ये तीन हिस्से जो हैं, ये मेरे बायोटिक कंपोनेंट के अलग-अलग पार्ट हैं। इसमें से प्रोड्यूसर की अगर आप बात करेंगे तो प्रोड्यूसर क्या करता था? प्रोड्यूसर क्या करता था, जैसे मान लो ये अपना कोई, कोई घास फूस हो गया, राइट। ये क्या करता था, ये सॉइल में से मिनरल को अब्जॉर्ब करता था। यहां पर हमारी सनलाइट आ रही है, ठीक है, ये हमारी सनलाइट हो रही है। इस सनलाइट से जो रेडिएंट एनर्जी थी, जो लाइट एनर्जी थी, उसको यूटिलाइज कर रहा था मेरा प्लांट और अपना फूड प्रिपेयर कर रहा था। ऐसी कुछ बात की थी मैंने। और ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद बना पाते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? ऑटोट्रॉफ्स। क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉफ्स। अब ऑटोट्रॉफ्स जो अपना खाना खुद बना रहे थे उसको कोई खा जा रहा था, उसको खा जा रहे थे हमारे कंज्यूमर, ठीक है, उसको खा जा रहे थे हमारे कंज्यूमर्स। फिर कंज्यूमर्स के अलग अलग पार्ट देखे थे अपने, हर्बीवोर्स देखा था, कार्निवोर्स देखा था, ओमनीवोर्स देखा था। याद आ रहा है? याद आ रहा है ना? तो बस अब ये जो ऑटोट्रॉफ फीड कर रहा है, ऑटोट्रॉफ फीड कर रहा था किसके ऊपर? किसके ऊपर? ऑटोट्रॉफ फीड नहीं करता है बेटा। ऑटोट्रॉफ क्या करता है? ऑटोट्रॉफ तो सॉइल से न्यूट्रिएंट लेता है, हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, सनलाइट लेता है और अपना खाना खुद बनाता है। तो ऑटोट्रॉफ तो फीड नहीं कर रहा है किसी पर, बट ऑटोट्रॉफ के ऊपर कंज्यूमर्स फीड करते हैं, ठीक है। तो ये जो इंटरडिपेंडेंस है ना इन लोग का, ये जो रिलेशनशिप है इन लोग का, उसको अपने ने क्या बोलना है? Food Chain बोलना है। क्या बोलना है? Food Chain बोलना है। क्या बोलना है बेटा? Food Chain बोलना है। तो Food Chain को अगर तुम्हें डिफाइन करना हो तो कैसे डिफाइन कर सकते हो? Food Chain को how can you define? You can define Food Chain as the interlinking of interlinking of organisms for transfer of, of food energy from food, I mean from producer through a series of organism, through a series of organisms by eating and being eaten. ठीक है, बहुत लंबी चौड़ी डेफिनेशन है यार, है ना, पर इसमें है कुछ नहीं यार, अगर तुम समझ गए। देखो क्या है the interlinking, ठीक है। इंटरलिंकिंग का मतलब क्या, दो तीन ऑर्गेनिजम्स को जोड़ रखा है, किसका? ऑर्गेनिज्म का, बराबर। For transfer of food energy, food energy जो है बेटा वो क्या होगी? ट्रांसफर होगी। फूड एनर्जी जो वो क्या होगी बेटा? ट्रांसफर होगी। और किससे होगी? प्रोड्यूसर से, और पास होगी अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स से, through a series of organisms, ठीक है। तो ये जो एनर्जी पास हो रही है कैसे हो रही है? By eating and being eaten, ठीक है। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रहा है, देखो एक डायग्राम बनाता हूं और फिर समझने का प्रयास करते हैं। देखो अपने पास सबसे बड़े और सबसे बड़ी बड़ी तादाद में सबसे बड़े नंबर पे देखने मिलने जो है वो है हमारे ऑटोट्रॉफ्स, मतलब हमारे प्लांट्स। तो ये जो है ये क्या हो गए, ये हमारे प्रोड्यूसर हो गए। ऑटोट्रॉफ क्या हो गए, हमारे प्रोड्यूसर्स हो गए। इन प्रोड्यूसर को कौन खा रहा था? इन प्रोड्यूसर को खाया सबसे पहले किसने? हर्बीवोर्स ने। हर्बीवोर्स ने खा लिया, मतलब, मतलब किसी गाय भैंस ने खा लिया होगा, किसी बकरी ने खा लिया। फिर इस बकरी को खाया किसने? इस बकरी को खाया किसने? किसी कार्निवोर्स ने खा लिया होगा, किसने कार्निवोर ने खा लिया, ठीक है। फिर इस कार्निवोर को वापस किसी ने खाया होगा। तो तुम क्या देख रहे हो यार, तुम क्या देख रहे हो? एनर्जी का ट्रांसमिशन कहां से हुआ? सबसे पहले तुम समझ लो यहां पे तुम्हारा सनलाइट है, ये सनलाइट है, सनलाइट से एनर्जी कहां पहुंची भाई? इस ऑटोट्रॉफ पे पहुंची। अब ऑटोट्रॉफ से एनर्जी कहां जा रही है? हेटेरोट्रॉफ, मतलब हमारे हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स से कार्निवोर्स, और सबसे ऊपर पहुंचेगी जो भी टॉप ऑर्गेनिज्म होगा उस पर।
क्या पास ऑन हो रहा है? क्या पास ऑन हो रहा है? पास ऑन हो रही है एनर्जी। पास ऑन हो रही है क्या? एनर्जी। ठीक है, तो ये जो ट्रायंगल तुम्हें दिख रहा है, ये ट्रायंगल जो तुम्हें दिख रहा है, इससे हम लोग कहते हैं पिरामिड। किसका? एनर्जी का पिरामिड। ठीक है, this is pyramid of energy, this is pyramid of energy. Now I need you to understand one thing बेटा, देखो I need you to understand one thing, बहुत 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 जरूरी है। ये जो एनर्जी पिरामिड होता है ना, ये जो एनर्जी पिरामिड होता है बेटा, इसके अंदर अलग-अलग कंपोनेंट होते हैं। सबसे पहले होता है प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर सबसे बड़ी तादाद में होते हैं, प्रोड्यूसर सबसे बड़ी तादाद में होते हैं। अब ये प्रोड्यूसर जो है, इसको अगर तुम समझो, इसको, इसको अगर मैं तुम्हें समझाऊं तो अलगी हो सकती है, प्लांट हो सकते हैं जनरल केस में तो। अब इन प्रोड्यूसर को खा लिया किसी हर्बीवोर्स ने, ठीक है, इसको खा लिया किसी हर्बीवोर्स ने। मान लो, मान लो जैसे यहां पे समझे थे हम लोग, हमने लास्ट क्लास में इस बारे में बात करी हुई है यार। देखो ये प्लांट था, एक घास था मान लो, इसको सीधा सीधा कोई एलिफेंट खा गया, ठीक है, इसको एलिफेंट खा गया। अब यूजुअली ना, यूजुअली आप डिस्कवरी पे देखते होगे, यूजुअली एलिफेंट का शिकार नहीं होता, क्योंकि उसका इस, इतना बड़ा साइज है कि जो सबसे ताकतवर शेर है ना, सबसे ताकतवर जो जानवर है जंगल में शेर, वो भी एक बार तो शेर जो है वो भी एक बार तो हाथी पर हमला करने से पहले सोचता है, समझ रहे हो। तो एक तो ये तरीका हो गया, एक तो ये हो गया कि भैया घास से सीधा एनर्जी पहुंच गई एलिफेंट पे, ठीक है। ये क्या है? ये है लेवल ऑफ Food Chain, ये है लेवल ऑफ Food Chain. अभी जो मैं तुम्हें बता रहा हूं वो है लेवल ऑफ Food Chain, ये सेकंड लेवल है। इसके बाद में ऐसे मानो कि तुम्हारे पास क्या था, तुम्हारे पास ये घास था, इस घास को खाया किसी हिरण ने, और हिरण को खा गया कौन? टाइगर। हिरण को खा गया कौन? टाइगर। तो ये कौन सा लेवल हो गया? ये थर्ड लेवल हो गया। तो घास से एनर्जी पहुंची डियर में, और डियर से कहां पहुंच रही है? टाइगर में, ठीक है। ये, ये कौन सा लेवल हो गया? थर्ड लेवल हो गया। ऐसे आप देखोगे अलग-अलग level of organisms, I mean अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स यहां पर आएंगे और Food Chain को एक, एक, एक सीरीज में अरेंज करवाने में हमें मदद करेंगे, ठीक है। अब ये जो तुम देख रहे हो, ये जो देख रहे हो, ये Food Chain कहां की है भाई? ये कहां की Food Chain है? जमीन के ऊपर है। तो ऐसी Food Chain को हम लोग क्या बोलते हैं? Terrestrial Food Chain. क्या बोलते हैं ऐसी Food Chain को अपने? Terrestrial Food Chain. ऐसा ही कुछ पानी के अंदर भी हो सकता है। तो पानी के अंदर क्या होगा? पानी के अंदर तुम देखोगे तुम्हारे पास फाइटोप्लैंक्टन्स हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स को कौन खा गया? जू प्लैंक्टन्स खा गए।
इस जू प्लैंकटन को कौन खा गया? स्मॉल फिश खा गई। और इस स्मॉल फिश को कौन खा गया? कोई बर्ड खा गया। तो देखो एक दो तीन चार, तो ये क्या हो गया? Four level of organisation, fourth level of, I mean fourth level of food chain हो गया। तो तुम देखोगे यार फूड चेन जो है उसके अलग-अलग लेवल हो सकते हैं, पर याद रखने वाली बात क्या है कि maximum level of food chain जो होता है वो क्या होता है? पांच होता है। उससे ज्यादा ऑर्गेनिजम्स आ पाते नहीं है, ठीक है, उससे ज्यादा ऑर्गेनिजम्स आ पाते नहीं है। समझते हैं क्यों? इतना समझ में आ गया कहानी, इतना कहानी समझ में आ गया बेटा। हमने तुमसे क्या बात करी अभी तक? हमने तुम्हें बताया कि फूड चेन के अंदर बायोटिक कंपोनेंट पार्टिसिपेट करते हैं। बायोटिक कंपोनेंट में प्रोड्यूसर और कंज्यूमर को मैं यहां पर ले रहा हूं, मैं डीकंपोजर्स की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। वो डेट्रिटस फूड चेन होता है, उसकी अपने को यहां पे बात करनी नहीं, अपने टेंथ स्टैंडर्ड में है, ठीक है। तो डेट्रिटस फूड चेन की बात हो रही नहीं है। <coughs> मैं तुमको समझा रहा था कि जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, सनलाइट को यूज करेंगे, सॉइल के अंदर मिनरल्स यूज करेंगे, पानी लेंगे, हवा से ऑक्सीजन लेंगे और अपना खाना बनाएंगे। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो ये कांड कर सकते हैं उसे कहते हैं ऑटोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ को कंज्यूम किया जाएगा कंज्यूमर्स के द्वारा, और इनके बीच जो डिपेंडेंसी हो रही है उसी को मैं कह रहा हूं फूड चेन। मैंने फूड चेन की डेफिनेशन बताई तुम्हें, it is the interlinking of organisms from for transfer of food energy from producer through a series of organisms by eating and being eaten. एक इंटरलिंकिंग किया गया है, ऑर्गेनिजम्स को जोड़ा गया है, किस लिए? ताकि वो अपने बीच में सीरियली एनर्जी को ट्रांसफर कर सकें। और ये कब होगा? जब एक ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे को खाएगा और खुद किसी और के द्वारा खाया जाएगा। जैसे हमने यहां पे डियर का एग्जांपल लिया, डियर घास को खा रहा था और डियर को कौन खा रहा था? टाइगर खा रहा था, ठीक है। तो यहां पर तुम्हें एक चीज समझ लेनी है बहुत अच्छे से कि एनर्जी का ट्रांसमिशन हो रहा है प्रोड्यूसर्स से, और प्रोड्यूसर को एनर्जी मिल रही है इस सन से। तो अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी जो है भाई तुम्हारी धरती पर, वो कौन है? हमारे सूर्य भगवान। तो तुम उस भगवान को इतना लाइटली मत लो, ठीक है। रोज उसका दर्शन करो, पूजा करो, right. See you need to recognise all these things, है ना। हम लोग रोज सवेरे जो सूर्य भगवान को पानी देते हैं ना, वो ऐसे ही नहीं है, सूरज भगवान बोल रहे हैं क्योंकि हमें हमारे पूर्वजों को ये बात शायद पता थी, ठीक है। मुझे लगता है कि ये शायद बात उन्हें पता थी, तभी उन्होंने सूरज को भगवान या देवता का दर्जा दे दिया, ठीक है। अब देखो एक चीज समझाऊं तुम्हें, एक चीज समझाऊं मैं तुम्हें। जैसे मान लो कि मेरे पास कोई प्लांट था, इस प्लांट को मान लो खा गया कोई ग्रास हॉपर, ठीक है। इस ग्रास हॉपर को खा गया मान लो कोई फ्रॉग, इस फ्रॉग को खा गया कोई स्नेक, और इस स्नेक को मान लेते हैं खा गया कोई, कोई ईगल जैसा बर्ड। तो तुम यहां पर कितने लेवल देख रहे हो? एक, दो, तीन, चार, पांच। ये क्या हो गया? फाइव लेवल और, अ, तुम्हारा फूड चेन हो गया, फाइव लेवल फूड चेन हो गया।
अब इसमें ये सब जो ऑर्गेनिजम्स हैं, ये प्लांट, ये ग्रास हॉपर, ये फ्रॉग, ये स्नेक और ये ईगल, ये जो पांच अलग-अलग आपको यहां पे ब्लॉक्स देखने मिल रहे हैं, उन ब्लॉक्स को तुम लोग बोलते हो क्या? Trophic level. क्या बोलते हो इसे? Trophic level. देखो इस वीडियो में बेटा अगर अभी तक तुम बने हो ना तो इस वीडियो का अपना टारगेट है पचास लाइक का, तो पचास लाइक तुम करवाओ। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाओ, अपने मम्मी पापा को पहुंचाओ, अपने भाई बहनों को पहुंचाओ। अगर दसवीं क्लास में है तो मम्मी पापा को तो मत पहुंचाओ, अगर तुम्हारे रिलेटिव्स या तुम्हारे, तुम्हारे फ्रेंड्स जो तुमको लगता है कि वो ये चीज़ समझ पाएंगे हमारे, हमारे समझाने पर, तो उन तक पहुंचाओ और पचास लाइक का कम से कम टारगेट अपना जो है वो अचीव करवाओ तुम लोग। Plant, grasshopper, frog, snake, eagle एक ब्लॉक में रखे गए हैं और उस ब्लॉक को तुम लोग बोलते हो ट्रॉफिक लेवल। क्या बोलते हो? Trophic level. तो तुम यहां पर कितने लेवल देख रहे हो? पांच लेवल देख रहे हो। क्या देख रहे हो? पांच लेवल। तो ये हो गया फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल, ये सेकंड ट्रॉपिक लेवल, ये थर्ड ट्रॉपिक लेवल, ये फोर्थ और ये फिफ्थ। मैंने पहले तुम्हें बताया कि मैक्सिमम पांच तक जा सकता है, मैक्सिमम पांच तक जा सकता है, और वो भी बताएंगे क्यों, वो भी बताएंगे क्यों। तो तुम पहले एक चीज समझने का प्रयास करो, ठीक है। ये प्रोड्यूसर थे, तो ये जो ग्रास हॉपर होगा ये क्या हो गया? ये फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर हो गया, ये सेकंड ऑर्डर हो गया, ये थर्ड ऑर्डर हो गया, और ये जो है ये क्वाटरनरी ऑर्डर हो गया। इसको, इसको फोर्थ ऑर्डर बोल दो तुम लोग, ठीक है, क्वाटरनरी ऑर्डर, ठीक है। चार ऑर्डर पांच ऑर्डर से ऊपर जाते नहीं है, फिर डिकम्पोजर्स आ जाते हैं। समझ में आई बात? समझ में आई बात? अब देखो, अब देखो एक बात, एक बहुत ही मजेदार चीज, ये सब आपस में डिपेंडेंट हैं, ये सब आपस में डिपेंडेंट है। बोलो कैसे? एक इसमें सेकंड लेवल वाला भी मैं बना देता हूं, जैसे मैंने ये पांच टॉपिक लेवल का बनाया, वैसे एक दो लेवल का मैं बना देता हूं। जैसे मान लो ये घास था, इस घास को खाने के लिए मैं बना दे रहा हूं यहां पर एलिफेंट, ठीक है, घास को खाने के लिए मैं बना दे रहा हूं यहां पर एलिफेंट। अब बेटा एक बात तुम लोग समझना अच्छे से, क्या हो, क्या हो कि एलिफेंट की आबादी बहुत ज्यादा बढ़ जाए, इनका, इनका पॉपुलेशन इतना ज्यादा बढ़ जाए कि ये सारा का सारा घास खा जाए, तो क्या होगा? एलिफेंट की डाइट क्या है? ग्रास। अब बहुत सारे एलिफेंट रहेंगे तो ये तो मिलकर के सारा घास खत्म कर देंगे। अगर ये सारा का सारा घास खत्म हो गया तो एलिफेंट के पास खाने के लिए कुछ है? कुछ है नहीं है, तो एलिफेंट मर गए, एलिफेंट खत्म हो गए, ठीक है, एलिफेंट खत्म हो गए यार। मतलब घास एलिफेंट के लिए बड़ी जरूरी थी। उसी तरीके से मान लो कि यहां पर से ईगल मैं हटा देता हूं, ईगल खत्म कर देते हैं। अगर ईगल खत्म हो गई तो ईगल को खा कौन रहा था? स्नेक्स। तो स्नेक्स की पॉपुलेशन बढ़ेगी बहुत ज्यादा, स्नेक्स की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ेगी तो स्नेक क्या करेंगे? स्नेक स्वाभाविक सी बात है कि अपनी जो खुराक है वो खाएंगे, ज्यादा खाना खाएंगे। तो इन लोगों ने क्या कर दिया, इन लोगों ने क्या कर दिया? फ्रॉग की आबादी खत्म कर दी। बहुत सारे स्नेक्स ने फ्रॉग खा लिया, फ्रॉग की आबादी खत्म हो गई। अब क्या हो गया? स्नेक का खाना नहीं था कुछ, स्नेक का खाना नहीं था कुछ, मतलब स्नेक भी मर जाएँगे, स्नेक भी मर गए। <laughs> अब समझो, ये जो ग्रास हॉपर था, ग्रास हॉपर किसकी खुराक था? ग्रास हॉपर तो फ्रॉग की खुराक था, बट फ्रॉग तो ऑलरेडी खत्म हो चुका है। तो क्या होना चाहिए था? इस ग्रास हॉपर की पॉपुलेशन एक्सट्रीम लेवल पे जाकर के बढ़नी चाहिए थी, एक्सट्रीम लेवल पर। अब बहुत सारे ग्रास हॉपर हो जाएँगे तो क्या करेंगे? सारे के सारे जो प्लांट्स थे वो खत्म हो जाएँगे, खत्म कर देंगे। इनफैक्ट बीच में तुमने देखा होगा कि टिड्डों का हमला हो गया था राजस्थान, हरियाणा, पंजाब जैसे जैसे कुछ राज्यों में। तो हमको उन टिड्डों से प्रॉब्लम नहीं थी, हमको प्रॉब्लम थी उन टिड्डों के नेचर से। ग्रिगेरियस पेस्ट है वो, वो फसलों को तबाह कर देते, पूरे के पूरे फील्ड गायब कर देते, इतने बड़े लेवल पे उनकी पॉपुलेशन होती है। So what do we want? We want this frog to be there, this snake to be there, and this eagle also to be there. But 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 ऐसा तो होता नहीं है ना, हम देखते हैं कि स्नेक मर भी रहा है, ईगल भी मर रहा है। तो एक बात समझो, ये Food Chain अकेले में अपने आप में कंप्लीट नहीं है, कंप्लीट नहीं है। भगवान बोले यार अगर अगर मान लो ये कभी ऐसा हुआ, कुछ चमत्कार हुआ कि सांपों की आबादी बहुत ज्यादा ही बढ़ गई, तो यार ये तो फ्रॉग को खत्म कर देंगे, फ्रॉग को खत्म कर देंगे। तो उस केस में इस ग्रास हॉपर की जो पॉपुलेशन थी उसको तो कंट्रोल करना पड़ेगा ना, उसको तो कंट्रोल करना पड़ेगा। इसलिए एक नया कॉन्सेप्ट लेकर के आए जिसे कहा गया फूड वेब। क्या बोला गया? Food web. अब ग्रास हॉपर क्या है यार? ग्रास हॉपर तो इंसेक्ट ही है, इंसेक्ट ही है। इस इंसेक्ट को खा सकता था कोई बर्ड, इस इंसेक्ट को खा सकता था कोई बर्ड, ठीक है। वैसे ही स्नेक को हर बार ईगल ही नहीं खाने वाला है, इस स्नेक को खा सकता था कोई पीकॉक, ठीक है। पीकॉक जो था वो इस ग्रास हॉपर पे भी हमला कर सकता था। अब इस घास को, इस प्लांट को जरूरी नहीं है कि हमेशा हमेशा ग्रास हॉपर ही खाए। हम देख रहे थे इस प्लांट को एलिफेंट भी तो खा सकता था, है क्या नहीं? इस प्लांट को हमारा डियर भी तो खा सकता था, बराबर है कि नहीं है? और इस डियर को जरूरी नहीं है रेस्ट्रिक्ट करेगा हमेशा टाइगर ही, इस डियर को कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म जो टॉप पे होगा, लायन भी तो खा सकता है, है क्या नहीं? लायन भी तो खा सकता है। अब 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 एक और चीज समझो, एक और चीज समझो, जैसे ये ग्रास हॉपर था, ग्रास हॉपर का हंटर कौन था? फ्रॉग। अब फ्रॉग नहीं है तो क्या हो गया, बर्ड भी है उसकी पॉपुलेशन को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए, छोटे मोटे जो तुम्हारी ये चिड़िया हो गई, कबूतर हो गई, ये भी है उनकी पॉपुलेशन को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए।
तो ये फूड वेब जो है, फूड वेब जो है ये बहुत काम का है। It is interlinking between food chain. जैसे फूड चेन क्या था, it was the interlinking of organism for transfer of food chain, uh, food energy from producer to the consumers. Food chain में क्या हुआ, जो फूड एनर्जी थी वो प्रोड्यूसर से कहां तक पहुंचा दी गई, कंज्यूमर्स तक पहुंचाई गई। तो फूड वेब में क्या हो रहा है, यहां पर भी इंटरलिंकिंग ही है, बट यहां पर एनर्जी जो है वो कहां से कहां पहुंचाई जा रही है, <clears throat> वो एनर्जी एक फूड चेन से दूसरी फूड चेन तक पहुंच सकती है फूड वेब के अंदर। समझ में आई बात? तो फूड वेब का या फूड चेन का फिलहाल बात करूं अगर मैं फूड चेन का, तो फूड चेन का सिग्निफिकेंस क्या होता है? Why do I need to understand कि food, food chain, why do I need to understand food chain? Food chain क्यों पढ़ूं मैं यार, मैं तो बायोलॉजिस्ट हूं, मुझे फूड चेन से क्या मतलब, मुझे क्या मतलब है कि ये हाथी जो है घास खा रहा है, मुझे क्या मतलब है कि सांप जो है वो, वो मेंढक के ऊपर जीवित है, मुझे उससे क्या मतलब है भाई? मतलब है, बहुत ज्यादा मतलब है। क्या? तो अभी मैं तुम्हें बता रहा हूं significance of food chain, significance of food chain. अब ये सिग्निफिकेंस ऑफ फूड चेन में देखो, सबसे पहली चीज तुम समझो, हमको क्या पता चलता है, हमको पता चलता है फीडिंग हैबिट, हमको पता चलता है फीडिंग हैबिट ऑफ ऑर्गेनिज्म। ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म का क्या डाइट है, उस डाइट का उस ऑर्गेनिजम्स के ऊपर क्या रोल आ रहा है, वो सब मैं समझ पाऊंगा अगर मुझे फूड चेन की थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन है। दूसरा, फूड चेन जो है वो क्या है, it is, it is, what is food chain? It is the transfer of food energy across organisms. ठीक है, ये क्या है, फूड और फूड, फूड एनर्जी जो है वो ऑर्गेनिजम्स के अंदर पास ऑन हो रही है, और वही एक बहुत बड़ा काम का चीज है। जैसे मैं कहता हूं कि मेरे अंदर बहुत एनर्जी है, तो मेरे अंदर एनर्जी कहां से आई है? वो आई है जो भी मैंने खाया होगा मेरी डाइट में से, तो वो भी तो, वो डाइट कहां से आई है? It has come from some different thing, you understand. तो इकोसिस्टम के अंदर, इकोसिस्टम के अंदर एनर्जी का जो फ्लो है वो किसके द्वारा रेगुलेट हो रहा है? वो रेगुलेट हो रहा है फूड चेन के द्वारा। थर्ड, एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है। एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, मतलब अगर ये हमारे सूर्यदेव हुए और ये हमारा प्लांट हुआ, ये हमारा डियर हुआ, ये हमारा टाइगर हुआ, तो तुम क्या देखोगे, एनर्जी हमेशा सन से प्लांट, प्लांट से डियर और डियर से टाइगर में ही जाने वाली है। वो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि टाइगर से एनर्जी डियर में आएगी और डियर से प्लांट और प्लांट से फिर सन, that can never happen.
<laughs> That will never happen, that will never happen. आने वाले 100, 150, 500 साल तक मुझे लगता नहीं है कि ऐसा कुछ होगा। अगर विज्ञान बहुत तरक्की कर गया, कुछ नया लेकर के आ गया तो भाई बात अलग है, बट फिलहाल तो ये नहीं हो सकता, समझे? अब एक चीज समझो यार, अगर तुम ये Food Chain के बारे में बात करते हो ना, अगर तुम ये Food Chain के बारे में बात करते हो, तुम्हें एक और चीज समझ में आनी चाहिए, क्या? कि इस जंगल में टाइगर की आबादी लिमिटेड क्यों है? Why do I have so many plants in a forest, on a grassland, uh, but I don't have enough of the tigers or the lions in the forest? I have a very handful of the lions and very handful of tigers in a forest. Why is it that way? Because बेटा जब एनर्जी फ्लो करती है ना इस प्लांट से डियर में और डियर से टाइगर में और इस सन से प्लांट में, तो भाई खाली 10% एनर्जी जो है वो अगले ट्रॉफिक लेवल तक पहुँच पाती है। थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया। इसका मतलब तुम समझ, मेरे पास राम है, मेरे पास श्याम है, मेरे पास गोलू है और मेरे पास ये पप्पू है। अगर मैंने राम को, मैंने राम को 10,000 रुपए दे दिए, तो जब ये 10,000 रुपए शाम को देगा ना, जब यहाँ से राम से एनर्जी शाम तक पहुंचेगी तो केवल 10% पहुँचने वाली है। मतलब 10,000 का 10% कितना हो गया भैया? 1000। अब ये 1000 से जब गोलू तक पहुंचेगा, शाम से 10% गोलू तक पहुंचेगा तो कितना हो गया? 100। और 100 से जब तक पप्पू, पप्पू तक पहुंचेगा तो केवल 10 जूल, ये जूल है, ठीक है। अगर पैसे की बात कर रहा हूँ तो भैया केवल 10 रुपए पहुँचेंगे, खाली 1 2 3 4 पर। अगर मैं पांचवें ऑर्डर पे चला जाता, पप्पू के पास मान लो यहाँ पर, अ, केजरीवाल ले लेते हैं रैंडमली, केजरीवाल, तो I will have only 1 rupee transfer to Kejriwal. तो पहले क्या था, पहले ऐसा होता था, ऐसा बोलते थे कि मिनिस्ट्री ने बजट तो पास किया है, पर वो बजट जमीन तक आते आते खत्म हो जाता। तो ऐसा ही कुछ होता रहा होगा। बजट तो बड़ा एलोकेट हुआ था, बट वो पास ऑन होते होते पब्लिक तक आते आते केवल इतना रह जाता है। इसीलिए क्योंकि टाइगर और लायन की एनर्जी रिक्वायरमेंट ज्यादा है और उतनी एनर्जी उनको मिलनी ही नहीं है, उतनी एनर्जी के लिए उसे बहुत सारे डियर खाने पड़ेंगे और बहुत सारे डियर खाने के लिए बहुत सारे प्लांट होने चाहिए। But I have a limited amount of land, you understand. हमारे पास सीमित जमीन है यार, इसीलिए तो हम लोग ये वर्टिकल गार्डनिंग के पीछे भाग रहे हैं, इसीलिए तो हम लोग ये टेरेस गार्डनिंग ले रहे हैं, इसीलिए तो हम लोग घर के अंदर वो बॉटलों के अंदर बगीचा जैसा कुछ बना रहे हैं, बॉटलों के अंदर हम लोग टमाटर उगा रहे हैं, धनिया उगा रहे हैं, पुदीना उगा रहे हैं। गमले के रखने की जगह नहीं है यार। तुम यूट्यूब पर देखो दुनिया भर के वीडियोस हैं, आने वाले टाइम पे शायद मैं भी गार्डनिंग के वीडियो डालना चालू कर दूँ। जगह नहीं है यार, अगर जगह नहीं है तो वो एनर्जी आप आगे पास ऑन कैसे करोगे?
इसीलिए आबादी जो है वो कम है। ये जो टॉप प्रीडेटर्स हैं, जो सबसे ऊपर वाले ट्रॉफिक लेवल पे बैठे हैं, उनकी आबादी बहुत कम है, क्योंकि उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट ज्यादा है। समझ में आई बात? ये, ये जो 10% रूल है ना, ये जो मैं तुम्हें बता रहा हूं, ये क्या है? 10% रूल है, और ये दिया गया था 10% रूल किसके द्वारा? लिंडेमैन के द्वारा। स्पेलिंग इधर उधर हो सकती है तो तुम्हें ध्यान रखना है, लिंडेमैन के द्वारा ये रूल दिया गया था, 10% रूल। थर्मोडायनेमिक्स का भी एक रूल है जो बोलता है कि जब एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है ना, जैसे यहाँ पे लाइट एनर्जी थी वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हुई जब फोटोसिंथेसिस हुआ, तो एक बहुत बड़ा हिस्सा एनर्जी का ऐसे ही वेस्ट हो जाता है हीट के रूप में। ये थर्मोडायनेमिक्स का सेकेंड लॉ है, ठीक है। तो ये तुम्हारे खैर काम का नहीं है, बट तुम्हें पता होना चाहिए कि ये, ये, ये एनर्जी गई कहाँ, ये 10% ही क्यों गया अंदर, बाकी सारा 90% कहाँ चला गया। तो थर्मोडायनेमिक्स का एक लॉ है जो ये कहता है कि जब भी एनर्जी का रूपांतरण होता है, when the energy is being transferred from one form to another, some amount of heat is, I mean energy is lost as heat. Energy देखो, एनर्जी क्या हो रही है, एनर्जी बन नहीं रही, नहीं, जो एक फॉर्म था वो दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हुआ है, उसका खाली कन्वर्जन हुआ है और उसी कन्वर्जन में हीट लॉस हो गया। Heat is also a form of energy ना, heat is also a form of energy. तो भाई ये सब तुमको बड़ा समझना जरूरी था Food Chain के रिस्पेक्ट में। अगर तुम 12th standard में जाओगे तो ये तुम्हारे को पूरा एक पूरा चैप्टर आएगा भाई इकोसिस्टम का, तब अगर तुमने ये सब समझ रखा है तो शायद तुम्हें आसान लगने लग जाए, ठीक है, शायद आसान लगने लग जाए। I am not pretty sure कि आसान लगेगा ही, बट लगने चा-, I mean, I mean लगना चाहिए तुम्हें। अब देखो ये डियर है, ये टाइगर है, तो कई दफा होता है जैसे मैंने बताया तुम्हें कि कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं omnivorous, let me, let me put here fourth, omnivorous जो होते हैं वो लोग अलग-अलग ट्रॉपिक लेवल ऑक्यूपाई कर सकते हैं। ये प्लांट का फिक्स है यार, <clears throat> plant का फिक्स है, प्लांट का फिक्स है कि वो हमेशा फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल ही ऑक्यूपाई करेगा, बट उसके ऊपर जो ऑर्गेनिजम्स है ना, ये डियर हो गया, ये लायन हो गया, ये टाइगर हो गया, इनका कोई फिक्स नहीं है कि ये कौन सा ट्रॉपिक लेवल ऑक्यूपाई करने वाले हैं, समझे? इसका कोई फिक्स नहीं है कि कौन सा टाइगर, I mean कौन सा, कौन सा ट्रॉपिक लेवल ऑक्यूपाई करने वाले हैं। जैसे मान लो इस, इस डियर को खा गए वुल्फ्स, इस डियर को खा गए वुल्फ, और वुल्फ को टाइगर ने खा लिया, मतलब देखो टाइगर का जो ट्रॉफिक लेवल था वो चेंज हो गया, पहले थर्ड लेवल पे था वो फोर्थ पे चला गया। तो ओमनीवोर्स ऐसे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है, omnivores, carnivores also, they can occupy different trophic level in a food chain. Alright, they can occupy different trophic level in a food chain. Apart from that, जैसे मैंने बताया कि एनर्जी का जो फ्लो होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, एनर्जी का जो फ्लो है वो यूनिडायरेक्शनल है और ये तुम्हारे बहुत काम का है। <clears throat> तो इस वीडियो में इतना ही था, छोटा सा है टॉपिक, छोटा सा है, थोड़ा बड़ा करके अपन ने समझा है। मेरे ख्याल से जनवरी में तुम्हारे सेकंड या थर्ड वीक में तुम्हारी एनटीसी की एग्जाम होगी, तब शायद ये चीज़ काम में लग जाए तुम्हारे। और, और, और हमेशा एक बात समझना कि चीज़ों को सिर्फ इस हद तक मत पढ़ो या इतना ही मत पढ़ो कि तुम पास हो जाओ। चीज़ों को पढ़ने से ज़्यादा समझना ज़रूरी है, हमें ऐसा लगता है। इसीलिए जो कॉन्सेप्ट होता है वो तुम्हें समझाने का प्रयास करता हूं मैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि अगर तुम्हें मेरे एफर्ट्स दिखते हैं और समझ में आता है तो बदले में तुमसे यार थोड़ी सी एक, एक गुजारिश रहती है कि तुम वीडियो को लाइक कर दिया करो और तुम्हारे दोस्तों तक पहुंचाओ यार, तुम्हारे दोस्तों तक पहुंचाओ, पता बताओ उनको यार कि कोई बंदा पढ़ा रहा है अच्छे से, ठीक है ना। मैं बहुत ज़्यादा बेटा बेटा नहीं करता हूँ, मैं पढ़ाने पे ज़्यादा विश्वास रखता हूँ, और पढ़ाते वक्त अगर कभी हमारे अंदर का कोई फिलोसोफर जाग गया तो भाई तुमको ज्ञान थोड़ा मिल सकता है। बाकी that's it. I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। अगले वीडियो में अपने मिलेंगे जहां पर हम लोग फूड वेब के बारे में तो बात कर ही चुके हैं, अब हम लोग ग्लोबल वार्मिंग और ओजोन डिप्लीशन के बारे में बात करेंगे। और as soon as this chapter gets over, basically जब ये समझाने का पार्ट खत्म हो जाएगा तब मैं हैंड रिटन ट्यूटोरियल की एक वीडियो सीरीज ले आऊंगा। तो उसमें आप क्या कर पाओगे, जो आप यहाँ पे समझ रहे हो उसकी आपको वहां पर नोट्स बनाने का अवसर मिल जाएगा। तो आपका पढ़ना अभी हो जा रहा है और आपकी नोट्स बन जाएंगे, मतलब साथ साथ में आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो ये चैप्टर आपको पढ़ने की बहुत ज्यादा दरकार पड़ने वाली नहीं है। टर्म टू में बेटा अपने लोग साइंस को है ना, देखो जितने भी चैप्टर है सात आठ अपने जो चैप्टर है उसको बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं, और I hope कि टर्म टू में आप बहुत अच्छे नंबर लेकर के आओ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत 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 ख्याल रखो, अपना पढ़ाई पे बहुत ध्यान रखो और, अ, अपने माँ बाप का नाम रोशन करो यार। चलो बाय।